सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग थोड़ा सा विशिष्टाद्वैत विशिष्टाद्वैत के प्रतिपादक जो हैं, रामानुज के बारे में जानेंगे कि रामानुज ने विशिष्टाद्वैत के द्वारा ब्रह्म का किस तरह से प्रतिपादन किया या किस तरह से ब्रह्म के बारे में बताया कि ब्रह्म कैसा है। तो विशिष्टाद्वैत के आधार पर बताते हैं रामानुज। थोड़ा सा रामानुज के बारे में भी जान लेते हैं। देखिए, रामानुज विशिष्टाद्वैत दर्शन के प्रतिपादक हैं। इनका आविर्भाव रामानुज से बहुत पहले हुआ था, परंतु रामानुज ने इसे तार्किक आधार प्रदान किया। रामानुज का जन्म तमिलनाडु के पेरामदूर में हुआ था। उनका संप्रदाय श्री संप्रदाय के नाम से जाना जाता है। रामानुज भी शंकर की भांति अद्वैत विचारकों के पोषक हैं तथा उन्हीं के समान अद्वैत ब्रह्म को जगत का निमित्त एवं उपादान कारण स्वीकार करते हैं, परंतु उनका यह अद्वैत ब्रह्म विशिष्ट प्रकार का है। इसी प्रकार या इसी कारण से उनका जो दर्शन है विशिष्टाद्वैत कहलाता है। रामानुज का ब्रह्मसूत्र पर लिखा गया भाष्य श्री भाष्य कहलाता है। रामानुज श्री भाष्य में दावा करते हैं कि वे ब्रह्मसूत्र की व्याख्या में आचार्य बोधायन का अनुसरण करते हैं। रामानुज के पश्चात सुदर्शन सूरी विशिष्टाद्वैत के प्रख्यात आचार्य हुए। उन्होंने श्री भाष्य पर सूत्र प्रकाशिका टीका लिखकर रामानुज के सिद्धांतों की व्याख्या की। अब देखिए, विशिष्टाद्वैत के पीछे, नामकरण के पीछे क्या तर्क है उसको समझते हैं। रामानुज का ब्रह्म विचार विशिष्टाद्वैत कहलाता है। इनका ब्रह्म अद्वैत स्वरूप है, क्योंकि यह सजाति तथा विजाति भेदों से रहित है। अर्थात ब्रह्म के समान न कोई अन्य तत्व है और न ही ब्रह्म से भिन्न अन्य कोई तत्व है। रामानुज का ब्रह्म चित्त और अचित से विशिष्ट युक्त है, इसलिए इसमें स्वगत भेद है। चित्त और अचित ब्रह्म के विशेषण है और ब्रह्म विशेष्य है। चित्त और अचित से ब्रह्म विशिष्ट ब्रह्म की सत्ता मानने के कारण ही उनका मत विशिष्टाद्वैत कहलाता है। ब्रह्म के ये चित्त और अचित अंश ही क्रमशः चेतन शरीरधारी जीव एवं जड़ जगत के रूप में प्रकट होते हैं। रामानुज का विशिष्टाद्वैत शंकर के अद्वैत वेदांत की श्रुति बौद्धिकता के विरुद्ध एक सशक्त प्रक्रिया के रूप में प्रकट हुआ, क्योंकि शंकराचार्य की मान्यता थी कि ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या जीवो ब्रह्मो न पर। शंकर ने अपने अद्वैत वेदांत में ब्रह्म को ही एकमात्र परमार्थिक दृष्टि से सत्य माना तथा उसे एक निर्गुण तथा निराकार तत्व बताया। जगत को मिथ्या घोषित किया तथा कहा कि जीव ब्रह्म ही है। रामानुज ने शंकर की उपरोक्त दार्शनिक विचारधारा का प्रतिरोध किया तथा कहा कि श्रुतियों, वेद, उपनिषदों आदि में निर्गुण शब्द का अर्थ केवल यह है कि ब्रह्म हेय गुणों से रहित अर्थात ब्रह्म में श्रेष्ठ गुण पाए जाते हैं। इसी प्रकार जगत के मिथ्यात्व संबंधी शंकर के मत को अस्वीकार करते हुए रामानुज कहते हैं कि जगत उसी प्रकार सत्य है जिस प्रकार ब्रह्म सत्य है, क्योंकि ब्रह्म के ही चित्त और अचित अंश से यह जगत प्रकट हुआ है, जिसमें चेतन जीव तथा जड़ वस्तुएं विद्यमान है, इसलिए यह जगत वास्तविक है। उपनिषदों में उल्लेखित मिथ्या शब्द से तात्पर्य केवल इतना ही है कि ब्रह्म से पृथक जगत की सत्ता नहीं, क्योंकि ब्रह्म समस्त जगत में अंतरामयी है। शंकर के जीव विचार के विरुद्ध प्रतिक्रिया करते हुए रामानुज कहते हैं कि ब्रह्म और जीव में तादात्म्य नहीं है, क्योंकि ब्रह्म और जीव एक नहीं है बल्कि एक जैसे हैं, साथ ही जगत में अनेक जीव विद्यमान है तथा ब्रह्म एवं जीव के मध्य अपृथक सिद्धि संबंध है। रामानुज के उपरोक्त भी प्रतिवादों के पीछे उद्देश्य था कि भागवत धर्म के ईश्वरवाद तथा उपनिषदों में वर्णित ब्रह्म की अवधारणा के मध्य समन्वय स्थापित करना चाहते थे। इसलिए रामानुज का मत था कि ब्रह्म व ईश्वर भिन्न भिन्न नहीं बल्कि एक ही है। ईश्वर ही चित्त एवं अचित नियामक है। अतः रामानुज का मत है कि ब्रह्म में तीन तत्व हैं, चित्त, अचित तथा ईश्वर। इन्हें ही तत्वत्रयी कहते हैं। ब्रह्म इन्हीं तीन तत्वों की समष्टि है। रामानुज का मत था कि जब तक ब्रह्म को सगुण तथा साकार नहीं माना जाएगा उसका ज्ञान संभव नहीं है, क्योंकि ज्ञान उसी का प्राप्त किया जा सकता है जो गुणों से युक्त हो। यही कारण है कि रामानुज ने ब्रह्म को सगुण तथा साकार माना, साथ ही उसे चित्त अचित से विशिष्ट बताया। अब सगुण ब्रह्म के बारे में रामानुज का क्या मत है उसको थोड़ा सा देखते हैं। रामानुज के अनुसार ब्रह्म निर्गुण नहीं है, जैसा कि शंकर मानते हैं कि अपितु ब्रह्म पुरुषोत्तम है। वह अनंत श्रेष्ठ गुणों से युक्त तथा सभी प्रकार के हेय गुणों से रहित है। वह स्वरूपतः और गुणतः अनंत है। उसके अलावा और कोई सर्वोच्च तत्व नहीं है। वह सत्य, ज्ञान और आनंद से युक्त है। वह नित्य और अपरिणामी है। वह स्वयं प्रकाश है पर प्रकाश नहीं है। वह देश, काल और अन्य चीजों से परिच्छिन्न नहीं है। ब्रह्म सविशेष है। वह सर्वगुण संपन्न द्रव्य है। ब्रह्म निर्विशेष नहीं है।
ब्रह्म को निर्गुण इसलिए कहा गया है कि वह प्रकृति से उत्पन्न अशुभ गुणों से शून्य है। पर ब्रह्म नित्य, सर्वव्यापक, सूक्ष्म, सबका अंतरामयी, अनंत, अक्षय, सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान और सब कल्याण गुणों से युक्त है। वह जगत का कर्ता, धर्ता और हर्ता है। वह सबका उपादान है और निमित्त कारण है। इनके अनुसार यह है कि सबका उपादान और निमित्त कारण है। वह सबका आधार है। वह परम पद है। वह कर्म फल प्रदाता है। कर्माध्यक्ष तथा अपने भक्तों को शरण देने वाला है। वह सबका स्वामी है। वह अनंत ज्ञान और अनंत आनंद से युक्त है। उसके कल्याण गुण नित्य, अनंत, अपरिशक, निरुपाधिक, निर्दोष, अनुपम और निर्दस्य है। वह चित्त जीव और अचित जड़ प्रकृति दोनों अंतर आत्मा है और उपासना से प्राप्त होता है। वह भूमा है और अपनी महिमा में निवास करता है। वह सबका आदि कारण है। वह चित्त और अचित का नियामक है। चित्त और अचित उसकी शक्तियाँ, अंश, अभिव्यक्तियाँ, आकार, विशेषण, प्रकार या शरीर, वह अपने विशेषणों और प्रकारों से भिन्न है। ब्रह्म अनेक में एक है। ब्रह्म का स्वरूप अचिंत्य है। यद्यपि वह एक है और चित्त चिद चित्त का नियंता है, तथापि वह चित्त जीवों अचित वस्तुओं के अंदर उसकी अंतर आत्मा बनकर बैठा हुआ है और जीवों से प्रत्येक कर्म स्वतंत्रता पूर्वक करवाता है तथा वस्तुओं से नाना आकार धारण करता है। एक होने पर भी वह नाना स्वरूप धारण करता है। अव्यक्तियों के नानात्व कारण वह अपनी अखंडता नहीं खोता। ब्रह्म सजाति और विजाति भेदों से रहित है, किंतु स्वगत भेद से युक्त है। ईश्वर या ब्रह्म पूर्ण है और लीला के लिए जगत की सृष्टि करता है। जगत को बनाने में उसका कोई बाहरी प्रयोजन नहीं है। अब ईश्वर का स्वरूप क्या है? रामानुज के अनुसार थोड़ा सा उसको जान लेते हैं। ईश्वर का स्वरूप क्या है? ईश्वर का स्वरूप पंच विधि है। परा विभूति, चार प्रकार के व्यूह, वासुदेव, संकर्षण, प्रद्युम्न और अनिरुद्ध। वासुदेव, संकर्षण, प्रद्युम्न और अनिरुद्ध, विभव, अंतरामयी और अर्चावतार। पराविभूति कालातीत और अनंत आनंद है। नित्य मुक्त जीव उसका भोग करते हैं। ईश्वर जगत की सृष्टि, पालन और संहार के लिए, बंधन में पड़े हुए जीवों की रक्षा के लिए और भक्तों पर अनुग्रह करने के लिए वासुदेव, संकर्षण, प्रद्युम्न और अनिरुद्ध चतुर्भुज के रूप में अव्यक्त होता है। वासुदेव छह ऐश्वर्य गुणों से युक्त है। संकर्षण ज्ञान और बल से युक्त है।
और जीवों का अधिष्ठाता है। प्रद्युम्न नियामक शक्ति और वीर्य से युक्त है और मनस का अधिष्ठाता है। अनिरुद्ध शक्ति और आत्मनिर्भरता से युक्त है और अहंकार का अधिष्ठाता है। संकर्षण जीवों को प्रकृति से अलग करता है और वेदों को व्यक्त करता है। प्रद्युम्न धर्म का उपदेष्टा और शुद्ध सृष्टि का करता है। अनिरुद्ध सम्यक ज्ञान का दाता है, काल का कर्ता और मिश्र सृष्टि का कर्ता, वह जगत का पालक है। प्रद्युम्न जगत का संहार करने वाला विभव प्रधान या गौड़ होते हैं। प्रधान विभव ईश्वर के लोकोत्तर शरीर हैं, वे सब मुमुक्षुओं के द्वारा पूजे जाते हैं। व्यास, अर्जुन इत्यादि गौड़ विभव हैं। मुमुक्षुओं को इनकी उपासना नहीं करनी चाहिए क्योंकि ये अहंकार से युक्त जीवों के अधिष्ठाता हैं। यह मनुष्य, पशु, जड़ वस्तुओं में ईश्वर की अभिव्यक्तियां हैं। अवतार धर्म की रक्षा, अधर्म का नाश और नैतिक व्यवस्था को कायम रखने के लिए होते हैं। ईश्वर चेतन जीवों और जड़ पदार्थों के भीतर प्रवेश करके उनको नियमित करता है। मूर्ति इत्यादि उपास्य चीजों के अंदर ईश्वर का रहना अर्चा अवतार है। इससे ईश्वर के प्रति अनुराग होता है। रामानुज ने ब्रह्म की दो अवस्थाओं का उल्लेख किया है, कारण अवस्था तथा कार्य अवस्था। कारण अवस्था में ब्रह्म तीन तत्व रहते हैं, चित्त, अचित और ईश्वर। ईश्वर चित्त और अचित का नियामक है। कारण अवस्था में चित्त और अचित तत्व ब्रह्म में सूक्ष्म रूप में विद्यमान रहते हैं। जब ब्रह्म के चित्त और अचित अंश स्थूल रूप में अहंकार ग्रहण करते हैं तो क्रमशः चेतन शरीरधारी जीव और जड़ जगत प्रकृति की उत्पत्ति होती है। यही ब्रह्म ही कार्य अवस्था में अन्य शब्दों में स्थूल चित्त और स्थूल अचित से विशिष्ट ब्रह्म ही इस जगत का कार्य कारण मतलब कार्य ब्रह्म है। इस प्रकार रामानुज का ब्रह्म तीन तत्वों की समष्टि है। ब्रह्म इन तत्वों से प्रलयावस्था एवं सृष्टि अवस्था में विशेषित रहता है। प्रलयावस्था में ब्रह्म चित्त, अचित और ईश्वर से विशेषित रहता है, जबकि सृष्टि अवस्था में ब्रह्म चेतन शरीरधारी जीव तथा जड़ प्रकृति तथा ईश्वर से विशेषित रहता है। ब्रह्म के अंशों से उत्पन्न होने के कारण यह जगत सत है, इसे ही ब्रह्म परिणामवाद कहा जाता है। रामानुज के अनुसार जीव और ब्रह्म में अंश और अंशी, भाग और पूर्ण आदि का संबंध है। जीव यदि चिंगारी है तो ब्रह्म आग है, अतः जीव और ब्रह्म स्वरूपतः अभिन्न है। वे एक नहीं एक जैसे हैं। जिस प्रकार अंश और अंशी, भाग और पूर्ण में भेद होता है, उसी प्रकार जीव और ब्रह्म एक दूसरे से भिन्न है। दोनों में अपृथक सिद्धि संबंध है। माया का निराकरण रामानुज के अनुसार माया का निराकरण कैसे किया गया है उसको थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि माया का निराकरण कैसे होता है। तो देखते हैं।
देखिए, माया के निराकरण के लिए जो रामानुज हैं ये बताते हैं, थोड़ा सा देखते हैं। देखिए, रामानुज शंकर के माया या अविद्या विचार पर घोर आपत्ति जताते हैं। शंकर कहते हैं कि माया का आशय है जो नहीं है, परंतु इसका तात्पर्य केवल अभावात्मक ही नहीं है, भावात्मक भी है। माया की दो शक्तियां आवरण एवं विक्षेप के कारण माया को भावात्मक कहा जाता है। अपनी आवरण शक्ति के द्वारा माया ब्रह्म को ढक देती है, उसके पश्चात विक्षेप शक्ति के द्वारा यह ब्रह्म पर जगत का आरोपण कर देती है। परिणाम स्वरूप ब्रह्म वस्तु की प्रतीति जगत अवस्तु के रूप में होने लगती है। इसके साथ ही माया के कारण निर्गुण एवं भेद रहित ब्रह्म जीव जगत प्रपंच के रूप में आभासित होने लगता है। रामानुज शंकर के इस मायावाद का खंडन करते हैं। शंकर के विपरीत रामानुज माया को ब्रह्म की वास्तविक शक्ति मानते हैं, जिसके द्वारा वह सृष्टि की रचना करता है। रामानुज सात आक्षेपों के आधार पर शंकर के मायावाद का खंडन करते हैं, जिसे सप्तानुपपत्ति कहते हैं। सप्तानुपपत्ति क्या है, इसको सुनते हैं। देखिए, आश्रयानुपपत्ति कहते हैं, रामानुज कहते हैं शंकर माया के आश्रय की युक्ति संगत व्याख्या नहीं करते। शंकर कहते हैं कि माया अविद्या ब्रह्म में रहती है, इसे स्वीकार किया जा सकता है क्योंकि वह पूर्णतः ज्ञान स्वरूप है, अतः माया ब्रह्म का आश्रय नहीं हो सकती। जीव भी माया का आश्रय नहीं हो सकता क्योंकि जीव भाव अज्ञान के द्वारा पैदा हुआ है। इसी प्रकार माया अपना आश्रय स्वयं नहीं हो सकती, अर्थात माया स्व आश्रित नहीं हो सकती क्योंकि स्व आश्रित तो केवल ब्रह्म है। तिरोधान अनुपपत्ति। शंकर कहता है कि माया ब्रह्म के स्वरूप को ढक देती है। रामानुज कहते हैं कि यह बिल्कुल अयुक्त बात है क्योंकि ब्रह्म स्वप्रकाश है, अर्थात जो स्वयं अपने ही द्वारा प्रकाशित है उसे माया ढक कैसे सकती है। स्वरूप अनुपत्ति क्या है? शंकर माया के स्वरूप की युक्ति संगत व्याख्या नहीं करते क्योंकि वे कहते हैं कि माया अभावात्मक तथा भावात्मक दोनों हैं। रामानुज कहते हैं कि इसे स्वीकार नहीं किया जा सकता क्योंकि या तो कोई चित्त सत होगी या असत होगी। कोई भी चीज एक साथ सत असत नहीं हो सकती। यदि माया को भावात्मक माना जाए तो वह कभी नष्ट नहीं हो सकती, परिणाम स्वरूप ब्रह्म ज्ञान भी नहीं हो सकता। इसी प्रकार यदि माया को निषेधात्मक माना जाए तो वह ब्रह्म के स्वरूप को ढक ही नहीं सकती। अनिर्वचनीय अनुपत्ति। शंकर कहता है कि माया अनिर्वचनीय अवर्णनीय है क्योंकि वह सत एवं असत दोनों है, किंतु इसे स्वीकार नहीं किया जा सकता क्योंकि या तो कोई चीज सत होगी या असत होगी।
प्रमाण अनुपत्ति। शंकर की माया का कोई प्रमाण नहीं है, क्योंकि उन्होंने माया का जो वर्णन किया है उसका प्रत्यक्ष अनुभव नहीं होता और न ही उसका अनुमान किया जा सकता है। पवित्र शास्त्रों में भी इसका कोई प्रमाण नहीं मिलता। उपनिषदों में भी माया को ब्रह्म की शक्ति के रूप में वर्णित किया गया है, किंतु जिन दो शक्तियों का आवरण तथा विक्षेप का उल्लेख किया गया है उसका हमें कोई प्रमाण नहीं मिलता, अतः मायावाद प्रमाण विहीन है। निवर्त अनुपत्ति कहते रामानुज का मत है कि माया का कोई निवर्तक दूर करने वाला नहीं है। अद्वैत का निर्गुण, निर्विशेष एवं भेद रहित ब्रह्म कभी भी जाना नहीं जा सकता, क्योंकि ज्ञान की पद्धति से किसी सविशेष या भेद युक्त वस्तु का ही ज्ञान होता, अतः ब्रह्म के अभाव में माया का निवर्तक उपम्य है। निवृत्ति नित्यानुपत्ति कहते हैं माया के निवृत्ति अनुपन्न में रामानुज का कथन है कि शंकर तो माया को भावरूप मानते हैं। यदि माया सचमुच भावरूप है तो तर्कतः उसकी निवृत्ति नहीं हो सकती। इस प्रकार रामानुज सप्तानुपत्ति के आधार पर शंकर के मायावाद की आलोचना करते हैं, परंतु शंकर के अनुयायी रामानुज के सातों तर्कों का प्रत्युत्तर देते हुए उन्होंने अनुचित बताते हुए शंकर के अनुयायियों द्वारा उत्तर इस प्रकार से है। शंकर के अनुयायी क्या कहते हैं, ये तो सात बात रामानुज बता देते हैं कि इस प्रकार से अगर देखा जाए तो भाई उनका जो तर्कतः उन्होंने सिद्ध किया है शंकर ने, उसको रामानुज अपने सात आपत्तियों के द्वारा काट देते हैं। चलिए ठीक है, यहाँ तक हम लोग जानें। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।